तो सैमसंग के फ़ोन में One UI six update आने के बाद काफ़ी सारे नए नए फीचर्स हमें देखने को मिला और इस वाले वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को 30 से प्लस नए फीचर्स के बारे में बताया हूँ। तो अगर आप एक सैमसंग यूजर हो एंड अगर आपने One UI six को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया है तो इस वाले वीडियो को जरूर से चेकआउट कर लेना। और इन सारे फीचर्स के अलावा और भी कुछ नए फीचर्स मुझे देखने को मिला जो कि मैं इस वाले वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जैसे कि आप सभी को मालूम ही है कि One UI six update आने के बाद जो नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर है इसे पूरी तरीके से रीडिजाइन कर दिया है। बट अगर आपको इनमें से कोई भी शॉर्टकट की को प्रेस करना है, लाइक मुझे अगर पावर सेविंग मोड को ऑन करना है या फिर ऑफ करना है सपोज, तो मुझे इस तरह से दो बार स्वाइप करना होगा। तो एक ऐसा भी तरीका है जिससे आप सिंगल स्वाइप करके भी उन सारे कंट्रोल्स को एक्सेस कर पाओगे। इसके लिए आप लोगों को एडिट वाले आइकन के ऊपर टैप करना है and quick setting instant access, simply इस वाले ऑप्शन को आपको एनेबल कर देना है। एंड इसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप मिडिल में या फिर इस तरफ सिंगल स्वाइप करोगे तो आपको नॉर्मली यही देखने को मिलेगा, बट जैसे ही आप राइट साइड से स्वाइप करोगे आपको सिंगल स्वाइप में ही ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा जिसे आप कंट्रोल कर सकते हो। एंड इसके बाद नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो अगर आप पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखोगे तो आपको यहाँ पे मेडिकल इन्फो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एंड इसी के साथ ये जो साइड बटन सेटिंग्स है ये ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हालांकि ये जो ऑप्शन है या फिर ये जो फीचर है ये पुराना फीचर है, अभी आपको इस जगह पे इसका डायरेक्ट शॉर्टकट सेटिंग देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो ये जो बैटरी वाला सेक्शन है ये तो पूरा रिडिजाइन कर दिया है, बट अभी एक चीज अगर आप नोटिस करोगे तो आपको और भी एग्जैक्टली शो करेगा। लाइक आज हो गया आपका 27 दिसंबर, तो आज मेरा स्क्रीन ऑन टाइम है 55 मिनट का और जहां पे बैटरी यूजेज 22% हुआ है। ये सारी एप्लीकेशन है, तो आप बैटरी एक्टिविटी को और भी अच्छे से मॉनिटर ट्रैक कर सकते हो। और गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट चेंजेस की बात करूँ तो गैलरी के अंदर काफी सारे नए नए फीचर्स तो आ ही गया है। एंड इसी के साथ एडिट वाले सेक्शन के अंदर आपको काफी सारी चीजें भी देखने को मिलता है। लाइक अगर मैं इस एडिट वाले बटन के ऊपर टैप करता हूँ तो यहाँ पे ये चार सर्कल वाला एक आइकन देखने को मिलता है। जैसे मैं इसके ऊपर टैप करता हूँ यहाँ से मैं किसी भी ऑब्जेक्ट को इरेज कर सकता हूँ। और इसके बाद हमें देखने को मिलता है लेसो टूल। पिक्चर में से किसी भी चीज को आपको एज ए पीएनजी रखना है का आप इस्तेमाल कर सकते हो। सपोज इस फोटो के अंदर मैं हूँ तो जस्ट मैंने यहाँ पे खुद को ही इस तरह से एक शेप में डाल दिया है। एंड इसके बाद ये आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली मुझे डिटेक्ट कर लिया है। फिर नेक्स्ट एंड ये मेरा पीएनजी रेडी हो गया। अगर मुझे इसकी साइड में बॉर्डर ऐड करना हो तो इस तरह से मैं कर सकता हूँ। यहाँ से मैं किसी भी कलर को चूज कर सकता हूँ। नेक्स्ट फेस इफेक्ट्स हमें देखने को मिलता है। फेस को फोटो में से स्मूथ करना है, टोन चेंज करना है, जो लाइन ठीक करना है, आईज को ठीक करना है, तो ये सारे काम आप कर सकते हो। एंड यहाँ पे colour mix, style, spot colour, ये सारे ऑप्शंस या फिर फीचर्स भी आपको देखने को मिलता है। और इसके बाद नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो ये माई फाइल्स एप्लीकेशन के अंदर अगर आप कोई भी वीडियो को प्ले करते हो तो बेसिकली ये वीडियो प्लेयर के अंदर काफी सारे नए नए चेंजेस हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे काफी सारे फीचर्स आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले यहीं से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आपको वीडियो में से किसी भी पार्ट का जिफ फाइल बनाना है तो आप यहीं से वो काम कर सकते हो। और ये जो मेरा वीडियो है ये फुल स्क्रीन पे नहीं है, तो इसे टैप करके सिंपली आप इसे क्रॉप कर सकते हो या फिर स्ट्रेच कर सकते हो, क्रॉप फिट कर सकते हो। तो ये सारे आपको ऑप्शंस मिलता है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे मोड में चीज का आनंद ले सकते हो। नेक्स्ट, अगर आप सपोज कोई भी मूवी देख रही हो एंड अगर आप कोई भी वीडियो को थोड़ा सा स्लो अगर कोई भी वीडियो है तो इस तरह से आप इसका जो प्ले स्पीड है उसे आप चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप रोटेट कर सकते हो वीडियो को एंड इस बटन को प्रेस करके आप, अ, कंट्रोल्स को लॉक कर सकते हो। अगर आप कोई भी मूवीज प्ले कर रहे हो तो यहाँ पे सीसी वाला एक बटन है, इसे टैप करके आप सबटाइटल भी एनेबल कर सकते हो एंड थ्री डॉट्स पे टैप करके आप डायरेक्टली एडिटर के अंदर भी जा सकते हो। अगर आपको वीडियो में से किसी भी पार्ट को रिमूव करना है, एडिट करना है, ये सारे काम आप कर सकते हो। एंड थ्री डॉट्स पे टैप करके सेटिंग्स के अंदर आपको वीडियो प्लेयर के अंदर कुछ सेटिंग्स भी देखने को मिलता है एंड बैकग्राउंड प्ले का ऑप्शन है तो बैकग्राउंड में वो चलता रहेगा। और Galaxy एनहांस ऐप अगर आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, हालांकि ये काफी सारे फोन के अंदर सपोर्ट नहीं कर रहा था एंड One UI 6 update आने के बाद ये सपोर्ट कर रहा है। यहाँ से आप, अ, पहले फोटो को एडिट कर सकते हो, बट now अभी आप, अ, फोटो एंड वीडियो को भी एडिट कर पाओगे। लेकिन पता है प्रॉब्लम क्या है, मैंने वीडियो को तो इंपोर्ट कर दिया, यहाँ पर कोई भी एडिट का ऑप्शन नहीं है, ना ही कुछ मुझे कंट्रोल्स देखने को मिल रहा है। अगर मैं थ्री डॉट्स पे टैप करता हूँ तो ये दो ऑप्शन आ रहा है, प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करता हूँ तो डायरेक्टली ये गैलरी पे जा रहा है। तो I think ये कोई बग या फिर प्रॉब्लम है और इन दो फीचर्स का क्रेडिट इन भाई सबको जाता है। सो गाइज I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात में वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर आपने कुछ नए फीचर देखा जो कि मैं बताना भूल गया तो उसके रिगार्डिंग भी आप नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ताकि बाकी सारे लोगों को भी उस चीज के बारे में मालूम पड़े। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना और मेरे बाकी सारे सोशल मीडिया का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड पिन कमेंट में आप लोगों को मिल जाएगा। वहां पर भी काफी सारी चीजें डालता रहता हूँ, तो जाके फॉलो कर लेना।